नमस्कार, 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। 24 करण में चाहे वो हरियाणा हो या फिर जम्मू कश्मीर, विपक्ष पूरी तरह से बेदम है। Haryana Congress में अंदरूनी कलह लगातार बढ़ता जा रहा है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के गुट के लोगों को टिकट वितरण में मिली इंपॉर्टेंस से kumari selja काफी ज्यादा नाराज है। नाराज वो इतनी ज्यादा है कि कैंपेनिंग तक में नजर अभी तक नहीं आई है। तो वहीं कांग्रेस में सेलजा के हुए अपमान को लेकर बीजेपी भी हमलावर है। manohar lal khattar ने तो बीजेपी में आने का ऑफर तक दे दिया है। तो वहीं जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव को लेकर धुआंधार प्रचार में जुटे आज अमित शाह ने फिर से अब्दुल्ला, मुफ्ती और कांग्रेस को जमकर घेरा है। अमित शाह ने आज कहा कि इस बार का चुनाव तीन परिवार की राजनीति को खत्म कर देगा। उन्होंने कहा कि ये चुनाव अब्दुल्ला परिवार, मुफ्ती परिवार और नेहरू गांधी परिवार की राजनीति को समाप्त करने वाला चुनाव साबित होने वाला है। तो कैसे हरियाणा और जम्मू कश्मीर में विपक्ष बेदम है, बताएंगे आपको। साथ ही कांग्रेस की बढ़ती मुसीबतों का भी जिक्र करेंगे। चुनावी माहौल और अलग-अलग राज्यों में हो रहे rahul gandhi के खिलाफ विरोध को लेकर गांधी परिवार शिमला में क्या कर रहा है वो भी बताएंगे। साथ ही फंड क्राइसिस को लेकर ममता बनर्जी की मोदी सरकार से गुहार पर भी चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और executive editor Rajiv ji. Sir, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
सर, शुरुआत जम्मू कश्मीर से करते हैं। धुआंधार प्रचार में जुटे हुए अमित शाह, कैसे अमित शाह ने अब्दुल्ला, मुफ्ती और कांग्रेस को फंसा दिया है?
देखिए, अमित शाह बार-बार ये कह रहे हैं कि ये चुनाव दरअसल तीन खानदानों की राजनीति को खत्म करने वाला है। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये प्रचार का तो मसला हो सकता है, लेकिन ये बात हकीकत में तब्दील हो रही है। कारण ये है कि ये जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज थी, इनके दिमाग में कभी ये गया ही नहीं कि साठ फीसदी वोट जो है वो आएगा तो कहां जाएगा। अमित शाह चुनावी हमला तो कर रहे हैं, प्रचार के माध्यम से कर रहे हैं, लेकिन जो फर्स्ट राउंड की वोटिंग हुई है उससे इनको भी समझ में आने लग गया है कि हम लोगों ने बहुत बड़ी गलती कर दी। ये गुपकार अलायंस जो बना था उसको साथ लेकर के चलना था, अदरवाइज जो नजरें आ रही है वहां अलग-अलग कंस्टिट्यूएंसी जो खबर वो ये कि जो नए-नए इंडिपेंडेंट है या फिर कोई और नए चेहरे इन ट्रेडिशनल पार्टीज के अलावा दिक्कत क्या है कि ये जो 25-30 फीसदी वोटर्स जो पहले कभी नहीं आते थे, ये जो अचानक से जो बढ़ोतरी हुई है, इनका पूरा खेल बिगड़ गया है। आप देखिएगा एक दो दिन के अंदर इन लोगों के बीच फिर से कुछ रीअलाइनमेंट की खबर आएगी।
बिल्कुल, और अमित शाह के साथ साथ पीएम मोदी भी जब जब वो जम्मू कश्मीर के दौरे पर गए, उन्होंने कहा कि ये चुनाव तीन परिवार को खत्म करने वाला चुनाव है। क्यों बौखला रही है महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला, कांग्रेस पार्टी इस पर क्यों बौखला जाती है?
क्योंकि इन लोगों को लग गया है कि अब सरकार हमारी नहीं बननी है। महबूबा मुफ्ती क्या कह रही है, हम किंग तो नहीं बन पाएंगे लेकिन हमारी पार्टी के बिना कोई यहाँ सरकार नहीं बना सकती। मतलब सब किंग मेकर बन रहे हैं, चाहे अब्दुल्ला हो, कांग्रेस हो या पीडीपी हो। किंग बनने की स्थिति में कौन है? अब इनको तो स्पष्ट कर दिया है लगभग इन लोगों ने कि किंग तो भारतीय जनता पार्टी बनने वाली है। सैंतालीस सीटों में सैंतालीस पार्टियां लड़ रही है, सबको भरोसा है पांच से दस सीटों के बीच ही हमारे पास आएगी। इसलिए ये समस्या तो पैदा हो गई है इन लोगों के लिए कि अब जो जम्मू के रीजन से बढ़ते हुए भारतीय जनता पार्टी ने घाटी के क्षेत्र में भी एंट्री मार ली है, वहां पर उन्नीस सीटों पर चुनाव लड़ रही है। सोलह सीटें जो एससी एसटी के लिए रिजर्व है, उसमें भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है कि पांच से ऊपर सीटें हम जीत पाएंगे। यानी घाटी के क्षेत्र में भी भाजपा को अगर पांच से दस सीटों के बीच कहीं भी किसी आंकड़े पर भाजपा आती है तो जम्मू के क्षेत्र में जो इनको बढ़त मिलेगी, उसके बाद किंग की भूमिका में भाजपा आ रही है और ये सब में से जो किंग मेकर बनने की कोशिश कर रहे हैं वो किंग मेकर कौन बनेगा? इंडिपेंडेंट छोटी पार्टियां, सजाद लोन जैसी जो नेता है उनकी पार्टी, अपनी पार्टी, या फिर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो खड़े हुए हैं, या राशिद इंजीनियर। तो इसीलिए इन लोगों को लग रहा है कि सही मायने में ये तीन परिवार की पॉलिटिक्स जम्मू कश्मीर से भारतीय जनता पार्टी ने खत्म कर दिया है।
बिल्कुल, तभी बौखला रहे हैं। लेकिन सर, हरियाणा का किंग मेकर कौन होगा?
देखिए, हरियाणा बड़ा टफ हो गया है। मैं तो देख रहा था भाई कि केजरीवाल कल यमुनानगर में थे और वहाँ पे ना भीड़ थी ना कुछ था, लेकिन आज सवेरे से कांग्रेस पार्टी के बड़े-बड़े लीडर केजरीवाल के पीछे पड़े हुए हैं। वो कह रहे हैं कि देखिए, ये केजरीवाल को इसलिए छोड़ा गया है क्योंकि वो कांग्रेस के खिलाफ कैंपेन कर सके। केजरीवाल ने कल क्या कहा, वहां भी यही इसको मुगालते में है कि भाई मैं किंग मेकर बनूंगा, कि बिना मेरे कोई हाँ कोई सरकार नहीं बना सकता। अब कांग्रेस पार्टी की स्थिति इतनी नाजुक होती चली जा रही है, आपस में तोड़फोड़ तो चल ही रहा है, लोग डरे हुए कांग्रेस के अंदर कि सुरजेवाला क्या ना कर दे। अभी तक kumari selja जो है वो प्रचार के लिए नहीं आई है, दलित वोटर जो है वो नाराज चल रहा है। अब एक बार और इसको समझने की बात है, वो ये कह रहे हैं कि जो केजरीवाल है उसको वोट मत देना, केजरीवाल को वोट दोगे वो वोट बर्बादी होगा। वो क्यों? क्योंकि उससे भारतीय जनता पार्टी जीत जाएगी।
तो कहने का मतलब ये है कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी कॉन्फिडेंट है, वो कॉन्फिडेंस उनके बयानों में नजर आना चाहिए। अभी कांग्रेस पार्टी किस चीज में लगी हुई है? प्रचार में नहीं, अपने घर की जो स्थिति है उसको कैसे मैनेज किया जाए उसी में सारा ध्यान जा रहा है। और कांग्रेस का एक बड़ा सेक्शन उनको ये लग रहा है कि rahul gandhi ने, गांधी परिवार ने पूरा हरियाणा का खेल वो हुड्डा परिवार के हाथ में सौंप दिया।
लेकिन राजीव सर, गांधी परिवार को तो कोई चिंता फिक्र ही तो नहीं नजर आ रहा है, क्योंकि खबर है कि पहले प्रियंका गांधी गई, फिर sonia gandhi की खबर आई, अब rahul gandhi भी पहुंच गए हैं, शिमला में बैठे हुए हैं, ये सारा गांधी परिवार वहां बैठा है।
देखिए, इन लोगों को चिंता तो है, लेकिन चुनाव की नहीं, अपने परिवार की। हम अपने विरासत को कैसे बचाए रहें। rahul gandhi को ये लगना चाहिए कि हमने प्रचार में थोड़ी कोताही की, इसलिए हार गए चुनाव। स्थितियां जब नाजुक होती है rahul gandhi ऐसा ही करते हैं। प्रियंका वाड्रा भी ये सोचने लगी है, rahul gandhi नहीं जा रहा तो हम क्यों जाए। स्थितियां बहुत नाजुक है, गांधी परिवार के अंदर भी ये समस्या क्रिएट हो चुकी है प्रियंका वाड्रा और rahul gandhi के बीच। हो सकता है sonia gandhi इन दोनों को समझाने के लिए ले गई होंगी कि देखो भाई ऐसे चलेगा तो फिर कांग्रेस बर्बाद हो जाएगी, ऐसे ही बर्बादी के कगार पर ही है। इसलिए हरियाणा में ये लोग क्या करने जाएंगे। हरियाणा में समस्या इतनी पैदा हो गई है कि सैलजा ने तो लगभग बगावत कर दी है। इससे ज्यादा बगावत क्या होगा कि उनको आपने आठ से दस उम्मीदवार दिए और सुरजेवाला को तो दो मिला, और उसके बाद बहत्तर सीटों पर लगभग सारे उदयभान और हुड्डा के समर्थक, उदयभान के समर्थक का मतलब हुड्डा के समर्थक। तो ऐसी स्थिति में जो वहां पर दलित वोट बीस परसेंट से ज्यादा है, बीस से चौबीस परसेंट के बीच दलित वोटर हैं, पैंतीस सीटों पर इन लोगों का एक जिताने हराने वाली स्थिति में माना जा रहा है। तो ऐसे में जब दलित चेहरा ही सामने नहीं आ रही है तो वो लोग कंफ्यूज हैं। बीएसपी का इनेलो के साथ गठबंधन है, वो भी कुछ दलित वोट लेकर आते हैं, यानी एंटी बीजेपी वोट जो है, बीजेपी के एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर से जो नाराज हैं, वो भी इन लोगों के बीच ऐसे बट गए हैं कि कांग्रेस अब पंद्रह से बीस सीटों के लिए स्ट्रगल कर रही है, जीतने की बात तो छोड़ ही दीजिए।
और ये लोग स्टार प्रचारक है, चाहे वो आ, sonia gandhi हो, rahul gandhi हो या प्रियंका गांधी वाड्रा क्यों ना, और यही गायब है। लेकिन बात kumari selja की करें तो manohar lal khattar कह रहे हैं कि आप आ जाइए, आपका स्वागत है।
देखिए, मैं इस बारे में बहुत ही निगेटिव हूं। क्या आप अचानक से kumari selja अगर वहां प्रॉब्लम हो रहा है आप उसको एक्सप्लॉइट करें या नहीं कि आप निमंत्रण पत्र भेजना शुरू कर दें।
ये क्या सत, ये कौन सा तरीका है? अभी कितने दर्जनों भर आप उठा करके ले आए हैं डेडवुड को कांग्रेस पार्टी से, किसी को राज्यसभा भेज रहे हैं, किसी को कहीं भेज रहे हैं, कहीं। भाई आपकी राजनीति, आपकी रणनीति बिल्कुल अलग होनी चाहिए। उधर लोग लड़ झगड़ रहे हैं, उसको कैसे आप एक्सप्लॉइट करें। अब आप फिर से वही कंफर्म, आपने कांग्रेस पार्टी को मौका दे दिया, ये देखो वो तोड़ फोड़ कराने वाली पार्टी है, ये तोड़ना फोड़ना चाहते, ये इस तरह के मैसेजेस वो नहीं जाने चाहिए। चुनाव से ठीक पहले आपका कार्यकर्ता, आप ये देखिए, ये कहना पड़ेगा कि भारतीय जनता पार्टी में डिसिप्लिन है, इस वजह से कोई कुछ बोलता नहीं है, लेकिन आप भाड़े के टट्टुओं को उठा उठा करके सिर पे बिठा ले रहे हो तो आपका कार्यकर्ता क्यों मेहनत करेगा? भारतीय जनता पार्टी को अपना ये चरित्र जो है इसको त्यागना पड़ेगा। आपने महाराष्ट्र को बर्बाद कर दिया इसी चक्कर में। क्या जरूरत थी ये भतीजे को लेकर के आने के लिए? अजित पवार की वजह से ये सारा नुकसान अजित पवार की वजह से हुआ। ये कब इनको अकल आएगी ये समझ में नहीं आता। आ, और मुझे समझ में इस बात कि भाई आपको अपनी राजनीति पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए। भाई कांग्रेस पार्टी वाले, भाई ऐसा कौन सा शैलजा जो है वो कांग्रेस पार्टी के लिए, कांग्रेस पार्टी को नुकसान भले वो कर सकती है अगर वो नाराज है, आप अपने साथ ले आओगे तो फिर वो डैमेज भी कम होगा, नुकसान आपका ज्यादा हो जाएगा।
सर, बात पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की करें तो वो चिट्ठी लिखकर पीएम मोदी से क्यों गिड़गिड़ा रही हैं?
क्योंकि उनको लग गया है कि अब ब्लेम गेम जरूरी है। एक तरफ अटेंशन चेंज करना है, दूसरी तरफ लगातार जो परेशानियां पश्चिम बंगाल में होती है उसके कारण इन लोगों को लगने लगा है कि अगर ये बाढ़ की समस्या से उनका और 10-15% वोट खिसक गया तो फिर इसका मतलब है कि वो अब कुर्सी पर बनी नहीं रह सकती हैं, उनका पूरा बेस कमजोर हो गया है। डॉक्टरों का हड़ताल और हड़ताल के बाद फिर लगातार विरोध प्रदर्शन, और फिर उस बीच में जो ये बाढ़ पीड़ितों से मुलाकात करने गई वहां पर भी ममता बनर्जी की बेइज्जती। तो अब इनको बताना है कि ये हमने नहीं बल्कि मोदी ने ये कर दिया है। केंद्र सरकार डीवीसी से पानी छोड़ रही है, पचास पांच लाख क्यूसेक पानी छोड़ दिया, अचानक बाढ़ आ गई है। इसलिए इन लोगों को अब मौका चाहिए था, लेकिन मौके में ममता बनर्जी के लिए उल्टा पड़ गया। क्या हो गया है, ममता बनर्जी सोच रही थी कि मोदी को ब्लेम करेंगे, अब वहां पर वो घिर गई। पता चला 5000 करोड़ रुपया इन्होंने लोन लिया था वर्ल्ड बैंक से और उसमें से 4000 करोड़ खर्च कर चुकी है। घपले घोटाले में नया इन्वेस्टिगेशन शुरू होने वाला है इस मामले में, इसलिए ये भी ममता बनर्जी के लिए उल्टा ही पड़ चुका है।
मतलब सारे दाव इनके उल्टे ही पड़ रहे हैं। जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो हरियाणा और जम्मू कश्मीर में विपक्ष पूरी तरह से बेदम है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री narendra modi को चिट्ठी लिखी है। इस पत्र में सीएम ममता ने राज्य में बाढ़ के हालात से अवगत कराया है और केंद्रीय कोष से तत्काल फंड जारी करने का अनुरोध किया है। ममता बनर्जी मोदी के सामने गिड़गिड़ा रही है, पर हाल ज्यादा बेहाल कांग्रेस पार्टी का है और इन परेशानियों के बीच गांधी परिवार दिल्ली से भाग खड़ा हुआ है। विधानसभा चुनाव के बीच गांधी परिवार इन दिनों शिमला में एकजुट है, जहां खिचड़ी पकाई जा रही है। तो इन तमाम मुद्दों पर आप अपनी राय कमेंट कर जरूर लिखिएगा। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।